Hello everyone, this is Ajit and welcome back to my YouTube channel. Friends, अगर आपने आधार कार्ड का एनरोलमेंट कर चुके हो और आप सोच रहे हो कि आपका आधार कार्ड अब तक हुआ है या नहीं, तो उसका स्टेटस आप कैसे चेक कर सकते हो, वो भी ऑनलाइन। तो आज के वीडियो में मैं आपको पूरे डिटेल्स में बताएंगे आपका आधार कार्ड कैसे आप चेक कर सकते हो, वो भी पूरे ऑनलाइन प्रोसेस में। और अगर आप चाहते हो कि आपका आधार कार्ड हो चुका है और आप चाहते हो उसको आप डाउनलोड करके आप यूज करना है, कहीं पे भी आपको जमा करना है, तो वो भी आप कर सकते हो। आज के वीडियो में मैं आपको पूरे डिटेल्स में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो।
फ्रेंड्स, आधार कार्ड आपका हो चुका है या नहीं, उसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको जाना पड़ेगा आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट में, जिसका लिंक मैंने आप डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इसमें क्लिक करके आप ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाइए। उसके बाद आपको नीचे देखिए एक ऑप्शन है चेक आधार स्टेटस, इसको आपको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे नीचे आपको एनरोलमेंट आईडी डालना पड़ेगा। जब आपने आधार कार्ड के लिए अप्लाई किए हो उसके बाद आपको एक स्लिप दिया जाता है, इस स्लिप में आपको एनरोलमेंट आईडी मिल जाएगा और साइड में आपको देना है डेट एंड टाइम। उसके बाद नीचे आपको कैप्चर फिल करना है, उसके बाद चेक स्टेटस पे क्लिक कर देना है। तो मैं आपको वो करके दिखा देता हूँ। तो देखिए मैं फिलअप कर चुका हूँ, यहाँ पे मैं कैप्चर फिल कर देता हूँ। तो मैंने कैप्चर फिल कर दिया हूँ, अभी करते हैं चेक स्टेटस। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा यहाँ पे स्टेटस दिखा रहा है कि congratulation your Aadhaar is generated. तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ उसको आप कैसे ई आधार को आप डाउनलोड कर सकते हो। आपके पास जो आधार कार्ड का जो हार्ड कॉपी आएगा वो कुछ दिन लेट होता है, 15 से 20 डेज लग जाता है, क्योंकि बाई पोस्ट आपको आपके पास आएगा। तो अभी आप काम चलाने के लिए आप एक ई आधार डाउनलोड करके भी रख सकते हो, उसके बाद आप प्रिंट भी कर सकते हो। तो डाउनलोड आधार के लिए यहाँ पे देखिए नीचे ऑप्शन है डाउनलोड ई आधार, उसको आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स अभी देखिए यहाँ पे है download electronic copy of Aadhaar के लिए आपके पास क्या क्या ऑप्शन है, आप किस तरह से आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आधार नंबर अगर आपने ले चुका हो तो आधार नंबर डाल सकते हो। यहाँ पे एनरोलमेंट आईडी से भी आप कर सकते हो, वर्चुअल आईडी से भी आप वो डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं करूंगा एनरोलमेंट आईडी से। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से वो नंबर एनरोलमेंट आईडी मुझे डालना पड़ेगा 2, उसके बाद फिर से वही time and date and time, कौन सा डेट में एनरोलमेंट आपने किया था, उसके बाद टाइम हो गया। यहाँ पे कैप्चर आपको फिल करना है। सो फ्रेंड्स मैं अभी कर लेता हूँ कैप्चर को फिल। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए ऑप्शन है सेंड OTP पे आपको क्लिक करना है। सो फ्रेंड्स आधार कार्ड बनाने के टाइम में आपने जो मोबाइल नंबर दिया था, इस रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक OTP आएगा, इस OTP को आपको यहाँ पे पुट करना है। सो फ्रेंड्स मेरे पास OTP आ चुका है तो मैं उसको फिल कर देता हूँ। उसके बाद नीचे कुछ क्वेश्चंस है, उसका आंसर देना है। Did you know that you can order reprint of Aadhaar letter from UIDAI website? Yes.
उसके बाद है देखिए यहाँ पे है in how many days did you receive the reprint Aadhaar letter after getting SMS from Indian Post। कितने दिन में आपके पास आधार लेटर पहुंचते हैं, तो वो तो नॉर्मली पकड़ लीजिए मोर देन 15 डेज। उसके बाद यहाँ पे आपको वेरीफाइड एंड डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो उससे पहले आप नीचे देखिए आधार कार्ड का इलेक्ट्रॉनिक कॉपी जो है वो पासवर्ड से प्रोटेक्टेड होगा। तो इस पासवर्ड को जो आधार कार्ड का जो कॉपी होगा, ये कॉपी, उसको आप कैसे ओपन करोगे, उसका पासवर्ड क्या होगा, तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल दिया गया है। जैसे कि मान लीजिए आपके नाम है अनीश वाई कुमार और आपका ईयर ऑफ बर्थ है 1989, तो आपका पासवर्ड होगा पहला आपके नाम का पहला 4 लेटर ANIS और साथ में आपका बर्थ ऑफ ईयर देना है, तो आपका PDF file खुल जाएगा। तो मैं कर देता हूँ वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक। तो देखिए मेरा डाउनलोड हो चुका है। अभी यहाँ पे क्लिक करेंगे तो PDF file में देखिए यहाँ पे पासवर्ड रिक्वायर्ड मांग रहा है, तो उसको मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद करते हैं सबमिट। ये देखिए मेरा आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है। अभी इसको आप प्रिंट करवा सकते हो, तरह से दिखेगा आधार कार्ड। सो फ्रेंड्स, ये तो हो गया आधार कार्ड का प्रोसेस, आप eaadhar कैसे डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपको आधार कार्ड का PVC card चाहिए होगा, जैसे कि आपका PAN card, voter ID card, physically आपके पास जो प्लास्टिक कार्ड होता है, अगर ये चाहिए होगा तो इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना के रखा हूँ, वो आप चेक कर सकते हो। मैंने ऊपर में लिंक दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, आप उसमें क्लिक करके पूरा डिटेल्स में आप जान सकते हो आप कैसे इसको बना सकते हो, कैसे इसको ऑर्डर कर सकते हो।
सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।